नमस्कार, वंदे मातरम। मैं baldev rajput durg छत्तीसगढ़ से। आज हम लोग बात करेंगे कि आप अपनी आंसर शीट की Photo Copy यूनिवर्सिटी से कैसे प्राप्त कर सकते हैं। ये जो भी इंफॉर्मेशन मैं आपको दूंगा ये ptrsu मतलब पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय रायपुर के रिस्पेक्ट में है और मैंने जो भी डिटेल निकाली है वो उन्हीं की वेबसाइट से ही निकाली है। तो मैं आज जो भी इंफॉर्मेशन दूंगा वो ptrsu के रिस्पेक्ट में होगा और सेम कॉन्सेप्ट durg university, Chhattisgarh या इंडिया की सारी यूनिवर्सिटी में लगभग लगभग सेम प्रोसेस जो है वो फॉलो होता है आंसर शीट की Photo Copy को निकालने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं। ऑर्डिनेंस नंबर 6 ये कहता है कि जो एग्जामिनेशन जनरल करके इसका जो, अ, टाइटल है वो होता है, इसमें रेफर क्लॉज जो दिया गया है थर्ड सेक्शन नंबर 37, ये जितना भी आप देख रहे हैं चाहे वो ऑर्डी नंबर 6 हो या सेक्शन नंबर हो, ये सारी यूनिवर्सिटी के लिए लगभग एक जैसा होता है। यहां पर ऑर्डी नंबर सिक्स, ऑर्डिनेंस नंबर 6 जो है ptrsu मतलब पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय, डीयू मतलब durg university जिसे हम हेमचंद यादव विश्वविद्यालय के नाम से भी जानते हैं, उन दोनों जगह सेम प्रोसेस फॉलो होता है। अब देखिएगा, जब आप इसको पूरा पढ़ना चालू करेंगे तो प्रस्ताव क्रमांक 8 जो है वो मतलब रेफरेंस नंबर जो 8 है वो ये कहता है कि सबसे पहले अगर आपको चाहे फेल किया गया हो या आप सप्ली आए हो, सबसे पहले आपको क्या कराना है, रीचेकिंग कराना है। अब रीचेकिंग मैक्सिमम 2 पेपर में कराया जा सकता है, 2 पेपर से ज्यादा में नहीं कराया जा सकता। तो यहां पर सबसे पहले आपको रीचेकिंग करानी है। रीचेकिंग कराने के बाद अगर आप, आपका जो answer है वो रिलीज किया जाएगा। अब उस answer जब आपको रिलीज मिलेगा तो उस कंडीशन में या तो आप पास हो जाएंगे या तो आप फेल हो जाएंगे। अगर आप पास या फेल होने के बाद उस रीचेकिंग के रिजल्ट से संतुष्ट नहीं हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आरटीआई राइट टू इंफॉर्मेशन लगा सकते हैं। राइट टू इंफॉर्मेशन में क्या होता है, only recheck answer sheet photocopy मिलती है। मतलब जिस पेपर को आपने रीचेकिंग में डाला था आरटीआई लगा के सिर्फ और सिर्फ उसी पेपर का आंसर शीट का Photo Copy आप आरटीआई लगा के ले सकते हैं। इसके लिए कुछ कांस्टेंट फीस होगी, ये फीस पर ईयर चेंज होते रहता है। फॉर एग्जांपल 23-24 के लिए अलग रहा होगा, आने वाले टाइम पे 24-25 के लिए अलग होगा। तो फीस जो है आरटीआई का जब आप लगाएंगे तो उस कंडीशन में कितनी कॉपियां आपको दी जा रही हैं उस बेस पे आपको फीस पे करना होता है। और फीस जब आप पे करेंगे तो आपको आंसर शीट की Photo Copy बाय पोस्ट भेज दी जाती है। अब अगर मान के चलिए जैसे ही आपके पास आंसर शीट की कॉपी आती है और आप उसे फिर से चेक करते हैं और ये पाया जाता है कि मालूम टीचर गलत है या सही है, तब क्या होगा। अब मान के चलिए आपके पास आंसर शीट की Photo Copy आई, आपने उसे वापस से चेक किया और चेक करने के बाद पता चला कि टीचर सही है, तो वहां पर कुछ नहीं होगा, बिल्कुल एज इट इज बना रहेगा। अगर आपको यह पता चलता है कि टीचर ने आपका पेपर गलत चेक किया है तो उस कंडीशन पे टीचर को पनिशमेंट दिया जाएगा। अब क्या पनिशमेंट दिया जाएगा वो भी देख लेते हैं। तो टीचर का पनिशमेंट पहला ये है कि उन्हें पांच साल के लिए बैन कर दिया जाएगा चेकिंग आंसर शीट के लिए। मतलब वो टीचर जो है पांच साल तक कभी भी आंसर शीट चेक नहीं कर पाएगा। इसके साथ ही सभी यूनिवर्सिटीज को एक मैसेज जाएगा या सभी यूनिवर्सिटीज को ये बता दिया जाएगा कि ये जो टीचर है जिस जिसको गिल्ट पाया गया है, आप कभी भी जब अपने दूसरे यूनिवर्सिटी का पेपर आप छत्तीसगढ़ या कहीं पे भेजें तो उस कंडीशन में इस टीचर का जो नाम है उसे रिकमेंड ना किया जाए, क्योंकि इसने गलत आंसर शीट जो है वो चेक की है। तो ये सिर्फ दो पनिशमेंट है, पांच साल के लिए उनका बैन और दूसरी यूनिवर्सिटी को ये बताना कि भाई आप इस टीचर को कभी भी कंसीडर ना करें पेपर चेकिंग के लिए। अगर आप ये पूरा प्रोसेस देखेंगे तो ये प्रोसेस बहुत ही घटिया प्रोसेस है। इसको मैं आपको ऐसे बता सकता हूं क्योंकि आप रीचेकिंग के लिए कितना पेपर डाल रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ दो पेपर डाल रहे हैं। अब आपने 10 पेपर दिए हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप बीएससी के होंगे तो आपने 10 पेपर दिए हैं, बीकॉम बीए के होंगे तो कम से कम 7 से 8 पेपर दिए होंगे, और आपको सिर्फ खुलवाना कितना पेपर है, दो पेपर। मतलब आप आरटीआई लगा के भी जिस पेपर में आपके कम मार्क्स हैं उन पेपर को आप देख भी नहीं सकते। आपको ये भी पता नहीं चलेगा कि टीचर ने उस पेपर को कैसे चेक किया है, इसके बारे में भी आपको कोई इंफॉर्मेशन मिलने वाली नहीं है, क्योंकि इसका रूल ही बनाया गया है कि सिर्फ और सिर्फ जिस पेपर पे आप रीचेकिंग लगाते हैं उसी पेपर को आप आरटीआई के माध्यम से अपने घर मंगा सकते हैं कुछ कांस्टेंट फीस देकर। तो यहां पर यह पूरी तरह से गलत है। यहां पे आरटीआई का भी अपमान है कि अगर कोई बच्चा अपनी ही आंसर शीट को नहीं देख पा रहा है, ये सबसे बड़ा दुर्भाग्य का बात है। इसी कारण से जो बहुत सारे टीचर है वो रफ पेपर चेक करके बहुत सारे बच्चों का करियर ही खराब कर देते हैं। और अगर आप पनिशमेंट की बात करें तो किसी भी टीचर को अगर आप पाँच साल के लिए पेपर चेकिंग में उसका बैन कर देते हैं तो ये उसके लिए दुख की बात नहीं है, खुशी की बात है, क्योंकि प्रत्येक प्रोफेसर की सैलरी इतनी ज़्यादा होती है कि उनको आंसर शीट से जो आंसर शीट जब वो चेक करता है तो उस कंडीशन पे जो उसको पेमेंट मिलता है वो बहुत कम होता है। और 90% जो सीनियर टीचर्स हैं या सीनियर प्रोफेसर जो हैं वो किसी भी तरह से जो आंसर शीट है उसको चेक करना ही नहीं चाहते। तो अगर टीचर गिल्ट भी पाया गया और उनको पाँच साल के लिए बैन कर दिया गया पेपर ना चेक करने के लिए, तो ये इनके लिए पनिशमेंट नहीं है, उनके लिए ये खुशी की बात है। साथ ही सिर्फ बदनामी एक जगह है कि सभी यूनिवर्सिटी को ऐसे टीचरों की लिस्ट बताई जाती है कि ये टीचर गलत हैं, तो ये थोड़ी सी बदनामी और पाँच साल का बैन उनके लिए कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। जबकि अगर पेपर गलत चेक होता है तो उस कंडीशन में किसी एक बच्चे का पूरा जीवन बर्बाद हो सकता है।
गवर्नमेंट को और साथ ही यूनिवर्सिटी को इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है कि कोई भी बच्चा जो अपने रिजल्ट से असंतुष्ट है, अगर वो Photo Copy मांग रहा है अपने आंसर शीट की, तो उसको उनसे उसके आंसर शीट की जो कॉपी है आरटीआई लगाने के बाद मिलनी चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा तो इस कंडीशन पे उस बच्चे को हमेशा लगेगा कि उसके साथ गलत पेपर चेक किया गया है और उसी वजह से उसका जीवन खराब हुआ है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये प्रोसेस अगर आप फॉलो करते हैं तो उस कंडीशन पे आप अपने, अ, आंसर शीट की Photo Copy अपने घर में प्राप्त कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आज का यह वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। University, university related update, BSc maths physics से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।